दोस्तों, चेन्नई की शानदार जीत से पॉइंट्स टेबल में हो गए बड़े उलटफेर। जहां चेन्नई को मिली बड़ी खुशखबरी तो KKR को लगा बड़ा झटका। और दोस्तों, KKR Rcb समेत मुंबई और दिल्ली को भी हो चुका है काफी बड़ा नुकसान। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि आईपीएल का बड़ा मुकाबला खत्म होने के बाद आईपीएल के पॉइंट्स टेबल में क्या बड़े बदलाव हो चुके हैं और कौन सी टीम इस आईपीएल की रेस में सबसे खराब प्रदर्शन कर रही है और कौन सी टीम के अब प्लेऑफ में जाने के कितने चांस रह गए हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जहां दोस्तों, पहले बात कर ले इस मुकाबले की तो, तो दोस्तों इस मुकाबले में चेन्नई की तरफ से हमें कमाल का प्रदर्शन देखने को मिला, जहां इस मैच में KKR केवल 20 ओवर खेलकर एक सौ सैंतीस रन बना पाया था। इसके जवाब में चेन्नई की टीम ने आराम से 18वें ओवर में ये मुकाबला जीत लिया, जहां कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ इस मुकाबले में सड़सठ रन बनाकर नॉट आउट रहे थे। तो दोस्तों, शिवम दुबे ने 18 गेंदों में 28 रनों की तूफानी पारी खेली, लेकिन दोस्तों इस मैच में चेन्नई की गेंदबाजी काफी कमाल की रही थी। इस वजह से दोस्तों कलकत्ता की टीम ज्यादा बड़ा स्कोर खड़ा नहीं कर पाई थी। जहां जडेजा ने इस मैच में तीन विकेट लिए थे, तो तुषार देशपांडे को तीन विकेट हाथ लगी और रहमान ने भी दो विकेट चटकाए थे। और ये मुकाबला चेन्नई की टीम ने आराम से सात विकेटों से जीत लिया, चौदह बॉल रहते हुए। जहां इस जीत के बाद दोस्तों पॉइंट्स टेबल में बड़े बदलाव हो चुके हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस जीत के बाद अब पॉइंट्स टेबल में क्या बड़े बदलाव हो चुके हैं, कौन सी टीम को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है और कौन सी टीम अब इस आईपीएल में धमाकेदार अंदाज में प्लेऑफ की तरफ बढ़ रही है। जहां दोस्तों इस समय सबसे बुरी हालत दिल्ली कैपिटल्स की है, क्योंकि वो पांच में से केवल एक मैच जीती है, चार मैच हारी है और उनकी net run rate minus one point तीन सौ सत्तर माइनस में चल रही है। और दोस्तों दिल्ली की टीम दसवें नंबर पर है और दोस्तों उनके आगे जाने के चांस बेहद ही कम है, जहां दिल्ली के आगे जाने के चांस केवल चालीस प्रतिशत के रह गए हैं। तो दोस्तों इसके बाद नौवें नंबर पर Rcb है। दोस्तों Rcb का प्रदर्शन भी दिल्ली जैसा ही है, क्योंकि दोस्तों Rcb ने भी पांच में से केवल एक ही मुकाबला जीता है, चार में उन्हें हार मिली है और उनकी net run rate minus zero point आठ सौ तिरासी माइनस में चल रही है और दोस्तों उनके दो ही पॉइंट है। और दोस्तों अगर Rcb को प्लेऑफ में जाना है तो फिर उन्हें अपने बचे हुए कम से कम सभी मैच जीतने पड़ेंगे, तब जाकर उनके लिए प्लेऑफ के रास्ते खुल पाएंगे। लेकिन दोस्तों Rcb के लिए काफी बुरा लग रहा है कि उनकी गेंदबाजी इस आईपीएल में बेहद ही कमजोर है और विराट कोहली के अलावा कोई भी खिलाड़ी Rcb को जिताने की कोशिश नहीं कर रहा है और Rcb के भी आगे जाने के चांस बेहद ही कम, यानी कि चालीस प्रतिशत रह गए हैं। तो दोस्तों आठवें नंबर पर मुंबई इंडियंस है, जहां मुंबई इंडियंस ने तीन हार के बाद पहली जीत दर्ज कर ली है और उन्होंने इस आईपीएल में चार मुकाबले खेले हैं और दोस्तों उनकी net run rate minus zero point सात सौ चार माइनस में चल रही है और उनके दो पॉइंट हैं। लेकिन दोस्तों मुंबई की टीम ने कमाल का प्रदर्शन करके पिछला मुकाबला जीता था, लेकिन फिर भी दोस्तों मुंबई की टीम के ऊपर काफी दबाव होगा और दोस्तों मुंबई के अभी प्लेऑफ में जाने के चांस पूरे के पूरे पैंतालीस परसेंट के हैं। तो दोस्तों इसके बाद सातवें नंबर पर गुजरात टाइटंस है। दोस्तों गुजरात ने पांच में से दो मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं और दोस्तों उनकी net run rate minus zero point सात सौ संतानवे माइनस में चल रही है और उनके चार पॉइंट है। जहां दोस्तों गुजरात की टीम तो अच्छा प्रदर्शन कर रही है, लेकिन एंड मौके पर जाके वो मुकाबला हार जाती है। और दोस्तों जिस मैच में शुभमन गिल रन बनाते हैं वही मैच गुजरात की टीम जीत रही है। ऐसे में दोस्तों गुजरात की टीम को अपनी बल्लेबाजी पर फोकस करने की जरूरत है और दोस्तों गुजरात के आगे जाने के चांस अभी पचास प्रतिशत के बने हुए हैं। तो दोस्तों छठे नंबर पर पंजाब किंग्स है। दोस्तों पंजाब ने चार में से दो मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं और उनकी net run rate minus zero point दो सौ बीस माइनस में चल रही है और दोस्तों उनके चार पॉइंट है और दोस्तों पंजाब के आगे जाने के चांस पूरे के पूरे पचपन प्रतिशत हैं। तो दोस्तों पांचवें नंबर पर हैदराबाद है। दोस्तों हैदराबाद ने चार में से दो मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं और दोस्तों उनकी net run rate plus zero point चार सौ नौ प्लस में चल रही है और दोस्तों उनके चार पॉइंट है। और दोस्तों हैदराबाद की टीम इस आईपीएल की सबसे मजबूत टीमों में से एक है और दोस्तों उनके आगे जाने के चांस पूरे के पूरे साठ प्रतिशत है। तो दोस्तों इसके बाद चौथे नंबर पर चेन्नई की टीम है। दोस्तों चेन्नई की टीम ने इस आईपीएल में पांच में से तीन मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं और उनकी net run rate plus zero point छह सौ छियासठ प्लस में चल रही है और उनके छह पॉइंट है। और दोस्तों चेन्नई के आगे जाने के चांस पूरे के पूरे सत्तर प्रतिशत के बने हुए हैं। तो दोस्तों इसके बाद तीसरे नंबर पर लखनऊ की टीम है। दोस्तों लखनऊ ने चार में से तीन मैच जीते हैं, एक मुकाबला हारा है और उनकी net run rate plus zero point सात सौ पिचहत्तर प्लस में चल रही है और उनके छह पॉइंट है। और दोस्तों लखनऊ के आगे जाने के चांस पूरे के पूरे पूरे के पूरे नब्बे प्रतिशत बने हुए हैं। तो दोस्तों इसके बाद दूसरे नंबर पर कलकत्ता की टीम है, जहां दोस्तों कलकत्ता की टीम इस आईपीएल में अपना पहला मुकाबला हार चुकी है, लेकिन दोस्तों उनकी नेट रन रेट अभी भी काफी अच्छी है। जहां कलकत्ता ने चार में से तीन मुकाबले जीते हैं, एक मैच हारा है, उनकी net run rate one point पाँच सौ अट्ठाईस प्लस में चल रही है और उनके छह पॉइंट है। और दोस्तों कलकत्ता की टीम इस आईपीएल में सबसे मजबूत टीम दिख रही है और दोस्तों कलकत्ता की टीम भी इस आईपीएल में कमाल का प्रदर्शन कर रही है और इस वजह से उनके आगे जाने के चांस पूरे के पूरे पंचानवे प्रतिशत अभी भी बने हुए हैं। तो दोस्तों इसके बाद सबसे ऊपर राजस्थान रॉयल्स है, जहां दोस्तों राजस्थान की टीम ने चार के चार मैच जीते हैं, उनकी net run rate plus one point एक सौ बीस प्लस में चल रही है और उनके आठ पॉइंट है। और दोस्तों राजस्थान की टीम के पूरे निन्यानवे प्रतिशत चांस है कि वो प्लेऑफ में पहुंच जाएगी, क्योंकि दोस्तों वो अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हारी है और अभी तक उनका प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा है। ऐसे में दोस्तों इस आईपीएल में आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।